कन्या बिठाने का सपना हर एक लड़की का होता है जो बचपन से कन्या खा रही होती है। सच में इनमें से कई कन्याएं ऐसे भी होंगी जो कि सोच रही होंगी एक दिन हम भी कन्या बिठाएंगे। मैं भी बचपन से यही सोचा करती थी कि पूरे की पूरे 9 व्रत रखूंगी माता रानी के लिए और फिर कन्या बिठाऊंगी और कन्याओं को उनकी पसंद का सामान दूंगी। तो बस आज वो 9 दिन पूरे हो चुके थे। मैंने 9 दिन के फास्ट तो रखे नहीं थे, मेरे लास्ट के 2 फास्ट थे, लेकिन सारे फास्ट कंप्लीट हो चुके थे। जिस कलश की मैंने स्थापना करी थी वो भी निकालने का टाइम आ गया था। ट्रैवलिंग बहुत हो गई थी इस बारी नवरात्रों में, लेकिन सब कुछ बहुत अच्छा हुआ। मैंने पूरे बंगाली लुक में आज कन्याएं बिठाई थी। कलश का जो जल था वो मैंने पूरे घर में छिड़का। बोला जाता है बहुत शुभ होता है, इसीलिए आम के पत्तों के साथ। उसके बाद सारी कन्या आ गई थी। इनमें से आप काफी लड़कियों को जानते होंगे क्योंकि ये मेरी वीडियोस में पहले भी आ चुकी हैं। तो सारी कन्याएं बहुत ज्यादा एक्साइटेड थी। सबको मैंने बिठा लिया था और सबसे पहले मैंने मालाएं और चुन्नी पहनाई थी। उसके बाद कलावा बांधा गया था। यहाँ पर मेरी बहन भी मेरी हेल्प करवा रही थी क्योंकि अकेले मेरी बस की कुछ नहीं थी। और लखन को तो आप देख ही सकते हो, प्लेट्स रखने का काम स्टार्ट हो गया था। सब बहुत ज़्यादा भूखे थे क्योंकि हमने 8 बजे कन्या बुला ली थी। आज हमें थोड़ा काम जल्दी करना था। मैंने 2 पूड़ियाँ ज़रूर बनाई थी, लेकिन ज़्यादा काम मैंने नहीं किया क्योंकि मेरा व्रत था और बहुत ज़्यादा वीकनेस हो गई थी। यहाँ पर आलू की सब्जी, हलवा, पूड़ी, चने, 4 चीज़ें थी। मैं तो बहुत ज़्यादा खुश थी क्योंकि आज मैं फिर से कन्या बैठा रही हूँ अपने नए वाले घर में। हम लोग वैष्णो देवी गए थे और माता रानी से घर मांगा था। 2 महीने के अंदर माता रानी ने घर दिला दिया था। उस दिन से मैंने ये मांगा था कि घर में कन्याओं को बहुत अच्छे से पूजूंगी, तो बस उसी चीज की तैयारी थी और मैं सब चीजें वही कर रही थी जो मैंने सोचा हुआ था। यहाँ पर कन्याओं को मैंने लंच बॉक्स, बैग्स, पानी की बॉटल, चप्पल, कपड़े सब लेकर आई थी कन्याओं के लिए। मैं चाहती थी सारी कन्याएं बहुत ज्यादा खुश होकर जाएं, जैसे कि हमें बचपन में खुशी मिलती थी जब भी हम किसी के घर कन्या खाने जाया करते थे। काफी सारी लड़कियां जो कन्या खिला रही होंगी, महिलाएं जो कन्या खिला रही होंगी, वो यही सोच रही होंगी कि उन्होंने भी किसी टाइम पर कन्या खाई है। लेकिन कन्याओं को सबसे अच्छा देने में क्या होता है, एक नोटबुक कन्याओं को जरूर दें ताकि उस पर वो कुछ ना कुछ जरूर लिखे, चाहे वो ट्यूशन में लिखे या फिर स्कूल में लिखे। तो यहाँ पर मैंने नोटबुक दी थी, उसके साथ पेन और पेंसिल भी दिया था। सबसे पहले मैंने वहां पर उनसे नाम लिखवाया उनका, सबका नाम बहुत ही प्यारा प्यारा था। अब बारी आई थी कपड़ों की, तो कन्या हमारे पास 10-12 साल की आ गई थी और बोला जाता है 12 साल से नीचे की कन्याओं को ही बिठाना चाहिए। तो मैं उसी साइज के कपड़े लेकर आई थी, बट मेरा बैड लक के कपड़े आ नहीं रहे थे। लड़कियों की हाइट बहुत ज़्यादा लंबी हो गई थी और चप्पलें भी बहुत ही कम लोगों को आई, लेकिन जिनको भी आई सबको पहना दी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कन्या में होती है वो होता है ये चावल। सारी कन्याओं को आप थोड़े थोड़े चावल दें और अपने पल्लू में ले लें वापस। उसके बाद उसको अपनी तिजोरी में रख दें, कहा जाता है ये भी बहुत शुभ होता है। उसके बाद हम सभी ने प्रसाद खाया। मेरा और मेरी बहन का तो व्रत था, तो हमने तो अपना व्रत खोला। सच में आज कन्या का दिन बहुत शुभ था। आपका कैसा रहा, जय माता दी लिख के जरूर जाना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नए हो तो। Bye bye, love you all.